तो इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है लोकसभाच चुनाओं के मद्देनेजर बिहार से बिहार में महागटबंदन ने सीट सेरिंग का फर्मूला तै कर लिया है आज आधिकारिक एलान भी हो गया है जॉइंट प्रेस कॉन्फरेंस हुई है पटना में और जिसमें सभी नेता वहाँ पर दिख रहे हैं महागटबंदन में जो सामिल हैं सभी पार्टियों के नेता प्रदेश अध्यक्ष वहाँ पर मवजूद है शीट सेरिंग का जो फर्मूला तै हुआ है महागट बंदन में वो वही है जो कल से खबर चल रही थी 29 और 5 का फर्मूला तै हो गया है 26 सीटों पर RJD चुनाव लड़ेगी 2024 के लोकसभा चुनाव में 9 सीट कॉंग्रेस को दी गई है और 5 सीट जिसमें CPI ML है CPI है और CPI M है CPI ML तीन सीटों पर चुनाव लड़ेगी CPI M एक सीट पर और CPI एक सीट पर चुनाव लड़ने वाली है सुनिए पहले अब्दुलबारी सिद्धिकी को जो एलान कर रहे हैं जोएंट प्रेस कॉंफरेंस में सीट सेरिंग का फर्मूला जो एलान हो रहा है पहले हम आपको वो सुनाते हैं बंदन के जिन धटक गलों को जोश सिचे निर्णे लिये गएं लड़ने के लिए उसकी सूची निमने परकार हैं पर देना सीपी एं खगरिया सीपी आई बेगुसराया सीपी आई एमेल आरा कारा काट नालंदा इंडियन निस्नल कॉंग्रेस आग्याओ एसेंबली बाई एलेक्षन हुनका था ज्यासी भीवो लड़ेंग इंडियन निस्नल कॉंग्रेस किसंगन, कठिया, भागलपूर, मजफरपूर, समस्तिपूर, वेश्चंपारण, पटना साहिव, सासराम, महराजगन राष्टिय जन्ता दल, गया, नवादा, जहानाबाद, औरंगाबाद, मकसर, पाटिपुक्र, मुंगेर, जमुई, माका, बालमिकी नगर, पुर्भी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी, वैसाली, सारन, सीवान, गोपालकन, उजियारपूर, तर्भंगा, मदवनी, जन्जारपूर, सुपोल, मदेपूरा, पूर्निया, अररिया, हाजिपूर आपने सुना अब्दुल्बारी सिद्धिकी को सीट सेरिंग फाइनल हो गई है, महागट बंदन में इंतजार खत्म हो गया है, अटकलों का दौर भी अब खत्म हो गया है, क्योंकि राश्ट्रिय जन्तादल 26 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, एलान हो गया है, गया, नवादा, जहानाबाद, औरंगाबाद, बकसर, पाठली पुत्रा, मुंगेर, जमुई, बांका, वालमिकी नगर, पूर्वी, चमपारन, सिवहर, सीतामडी, वैसाली, सारन, सिवान, गोपालगंज, उजियारपूर, दर्भंगा, मधुवनी, जंजारपूर, सुपा परपूर, समच्तिपूर, वैस्चमपारन, पतना साहिव, सासाराम, और महराजगंज, सीट कॉंग्रेस को मिली है, CPI ML की बात करें तो आरा, कारकाट, नालंदा, ये तीन सीट पर CPI ML अपने कैंडिडेड उतारेगी, CPI को बेगु सराय की सीट मिली है, आपको पता है, कॉम पर्टी से, CPI ML को खगडिया की सीट मिली है, जी हाँ, अब साफ हो गया है, 26, 9 और 5 का फर्मूला तै हो गया है, अब दुलबारी सिद्धिकी ने आज जो एड प्रेस कांफरेंस में एलान कर दिया, जो पूर्णिया की सीट है, जो जिस पर माथा पच्ची चल रही थी, जि लेकिन कॉंग्रेस यहाँ पर हार गई आरजेडी से, लालो यादव ने बीमा भारती को वहां से टिकट दे दिया है, आरजेडी के तरप से बीमा भारती मैदान में होंगी, अब संतोस कुश्वाहा के खिलाफ, जी हाँ, संतोस कुश्वाहा जेडियू से विधायक, आफकी लालो यादव ने टिकट दे दिया है, तो पपू यादव का क्या होगा, पपू यादव ने कल कहा कि आत्मत्या कर लूँगा, लेकिन पूर्णिया नहीं चोड़ूँगा, तो अब त्रिकोनिय मुकाबला होगा पूर्णिया में, पपू यादव किसी भी आहलत में पूर् बंद होकर बीमा भारती को वोट देंगे या फिर से बिखराव होगा पपू यादव कुछ वोट ले जाएंगे और OAC की पार्टी भी तो है तो ऐसे मैं अब संतोस कुस्वाहा का रास्ता साफ होता दिख रहा है तो एक तरह से कहें तो लालू यादव ने नितीश का गेम बन मिल हुई है और उन्हें शिवहर सीट दी गई है तो शिवहर से यह बात चल रही है आरजेडी से की उन्हें रितू जैसवाल को टिकट दिया जाएगा रितू जैसवाल आप जानते हैं अपने दम पर मुखिया बनी और अपने बेबाग, बयानों की वज़ा से जानी जाती ह महागटबंदन में सीट सेरिंग का फर्मूला तेह हो गया है 26 नौ और 5 का फर्मूला बना है 26 सीटों पर RJD 9 सीटों पर कॉंग्रेस और 5 सीट लेफ्ट की पार्टियों को दी गई है खिलाल के लिए इस खबर में इतना ही तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे बने रहें दर्शन्यूज के साथ